Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो आज मैं आप सबके संग शेयर करने वाली हूँ अपनी मौसी का होम टूर, जो कि आपकी ही डिमांड पर मैंने बनाया है। काफ़ी सारे लोग वीडियोस देखते थे और कमेंट करते थे कि बहुत अच्छा लग रहा है पीछे का बैकग्राउंड दिखाना, ये कौन सा रूम है और आपकी मौसी का घर कैसा है। तो फाइनली होम टूर आप लोगों के लिए हाजिर है। देखो हम मेरठ के लिए निकल पड़े हैं, सफ़र कर रहे हैं, बट आप मत थको हमारे साथ साथ, आप घर बैठो मेरी मौसी जी के घर देखो और बताओ कैसा है। तो ये जो है मेरी मौसी का एंट्रेंस है, मेन गेट है ये, जिससे सब लोग एंट्री करते हैं। तो मैं बाहर नहीं जा रही हूँ, बाहर की तरफ से मतलब नहीं दिखा रही हूँ, मैं आपको अंदर से ही दिखा रही हूँ। सो राइट हैंड पे जो है ड्राइंग रूम है, एंट्री करते ही मेन गेट से यहाँ पर दीवान है, सोफे वगैरह डले हुए हैं। दीवान पे बहुत खूबसूरत सी बेडशीट बिछी हुई है, इस टाइम बिगड़ी हुई है क्योंकि हम लोग निकलने ही वाले हैं मेरठ के लिए, तो थोड़ा सा मैसी तो हो जाता है। देखो जाते जाते वैसे भी घर में भूचाल आया हुआ है, यानी कि दिया आई हुई है, वो बहुत दौड़ लगाती है, लंबा सा घर है ना, दौड़े लगाती है सीधे और छेड़ती हुई चलती है सारे सामान को। और सामने ही जो है सोफ़े वगैरह डले हुए हैं और सोफ़े पे भी सामान है, आप लोग देख ही सकते हो। मैंने जाते जाते शूट कर लिया था ये। यहाँ पर एक बहुत बड़ा सा शोकेस रखा हुआ है जिसमें कुछ डेकोरेशन आइटम वगैरह लगी हुई है, टीवी वगैरह लगा हुआ है, कुछ काम की चीज़ें हैं, कुछ चॉकलेट्स हैं, कुछ टॉफ़ीज़ वगैरह हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पर लगी हुई है। बहुत अच्छे से, बहुत खूबसूरती से मेरी मौसी जी अपने घर को रखती हैं और सब लोग उस चीज़ को मेंटेन करते हैं। सामने ये सचिन तेंदुलकर लगे हुए हैं जो कि अन्नू भाई ने बनाए हैं और वॉल पे कुछ फ़ोटोज़ वगैरह लगी है। ये निधि दीदी हैं, उनकी शादी की फ़ोटो है ये, और नीचे कुछ बचपन की फ़ोटो है अन्नू भाई की, बीच में जो है मोंटी भाई की सगाई की फ़ोटो है जिसमें सारे भाई हैं। सो ये सारे मेरे भाई हैं, सब छोटे छोटे हैं, किसी की भी शादी नहीं हुई थी, लेकिन अब तो यह है आधे से ज़्यादा लोगों की शादी हो चुकी है और कुछ की होनी है, जैसे अतुल हो गया, शैंकी हो गया, तो इन सब की अभी शादी होनी है। ऊपर नव्या, दीवू और सोना थी, साइड में वॉल क्लॉक और कुछ डेकोरेशन पीसेस। तो ये देखो, ये है फाइनल लुक ड्राइंग रूम का। कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके बताइएगा। अभी तो थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा ये फैला हुआ है, अगर ये सामान फैला हुआ हटा दें यहाँ से तो ड्राइंग रूम और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो चलो आगे बढ़ते हैं, आगे का घर दिखाती हूँ मैं। तो आगे बढ़ते ही सामने ये कॉमन वॉशरूम है और साइड में ड्राइंग रूम है। ड्राइंग रूम नहीं, बेडरूम है। बेड पर देखो दिया सो रही है, सुबह सुबह का वक्त है और थोड़ा सा मैसी यहाँ पर भी आप लोगों को दिख रहा होगा, बट कोई बात नहीं, घर ऐसे ही होते हैं। घर सजाने के लिए तो होते ही होते हैं, यूज़ करने के लिए भी होते हैं, तो यूज़ करो तो थोड़ा बहुत तो फैल ही जाता है। बेड के दोनों साइड पे टेबल लगी हुई है, कुछ पेंटिंग लग रही है, सामने जो है एक फ़ोटो लग रही है मेरे भाई की और मौसी जी की, और दीवार में ही जो है अलमीरा बनी हुई है। स्पेस देखो कितने अच्छे से यहाँ पर यूज़ किया गया है और यहाँ पर एक मिरर लगा हुआ है, ऊपर वॉल क्लॉक है अगेन। तो घर को ना एकदम सिंपल रखा हुआ है, बहुत अच्छा लुक आ रहा है और यहाँ के पर्दे कुछ इस तरीके के हैं। बाहर लेके चलती हूँ मैं, बाहर है बालकनी, ये देखो। बालकनी इस तरफ़ वाली ना बड़ी अच्छी है, बहुत ही ठंडी ठंडी हवा चलती रहती है हमेशा। एकदम मतलब होता है ना ठंडक का एहसास खोलते ही, चाहे भरी गर्मी हो चाहे कुछ हो तो अच्छा लगता है यहाँ पर। रोड ना अभी नीचे की बनी नहीं है, ये देखो। तो उबड़ खाबड़ इस टाइम पे हो रखा है, बाकी सब कुछ ऑल ओवर यहाँ पर बढ़िया है, सब कुछ हर तरीके की फैसिलिटी है। तो चलो वापस चलते हैं। वापस यहीं से होकर गुजरेंगे बेडरूम से होकर और उसके बाद यहाँ पर हम पहुँच जाते हैं ड्राइंग रूम में। तो आपको मैं इस तरीके से घुमाती हूँ, चल रही हूँ ना तो आपको समझ में आ रहा होगा घर पूरा। फिर देखो ये मेन गेट आ गया है और मेन गेट से लेफ़्ट की तरफ़ ये सब शुरू हो रहा है। तो लेफ़्ट की तरफ़ एक अलमीरा रखी हुई है, फिर कूलर रखा हुआ है, फिर फ्रिज रखा हुआ है। कूलर निकल चुके हैं क्योंकि यूज़ होने हैं तो अभी बेडशीट वगैरह से ढक कर यहीं पर रखे हुए हैं। और ये मेरी मौसी जी की किचन है, जो कि मेरे को तो बहुत सुंदर लगती है, सच्ची बता रही हूँ। बहुत सुंदर है किचन, आते जाते लोगों को दिखेगी मतलब जैसे कोई मौसी के घर में आएगा ना तो आते जाते दिखेगी तो वो भी बोलेगा कितनी खूबसूरत है, ओपन किचन है। तो मौसी जी तो देखो नाश्ता बना रही हैं यहाँ पे। हम चलते हैं आगे आगे का घर देखते हैं। और मौसी जी को पता है मैं वीडियो बना रही हूँ। और मौसी जी बिल्कुल मना नहीं करती कि मेरे घर की मत बनाओ या कुछ मत करो। तो यहाँ पर आगे बढ़ते ही एक ये रूम भी है। अगर ये चाहो तो इस रूम को भी ना अच्छे से बेडरूम वगैरह बना सकते हैं। बट होता है ना कि एक ना एक रूम ऐसा होता है जहाँ पर एक्स्ट्रा सामान बड़ा बड़ा रखा जाता है। तो यहाँ पे भी अलमीरा वगैरह रखी है बड़ी बड़ी और भी कुछ सामान है जैसे बक्से वगैरह हो गए और मंदिर भी बना हुआ है यहीं पर। फोल्डिंग बिछी हुई है, वैसे तो कोई लेटना चाहे एक जना तो लेट सकता है। जब हम आए हुए थे तो अतुल यहाँ पर लेटता था। और यहाँ पर भी देखो सूट वगैरह रखे हैं, मौसी जी अभी निकलेंगी ना हमारे साथ तो सूट वगैरह निकाल लिया उन्होंने पहले से ही। तो ये रूम जो है कुछ एक्स्ट्रा सामान के साथ भरा पड़ा है इस टाइम पर। एक्स्ट्रा क्या यूज़फुल सामान है ये। कोई ना कोई जगह तो चाहिए ना, एक रूम तो चाहिए ना एक्स्ट्रा सामान रखने के लिए तो ये बना रखा है। एक्स्ट्रा सामान के लिए रूम और मंदिर भी है यहाँ पर, बहुत ही प्यारा सा, खूबसूरत सा। तो आप लोग भी ना जय माता दी कर लो, भगवान जी के दर्शन कर लो, है ना? आप लोगों को भी खूब सारा आशीर्वाद मिलेगा। अब चलते हैं आगे की तरफ़, आगे एक रूम और है और मैं दीवार का पेंट जो है आप लोगों को अभी दिखाती हूँ डिटेल में, ये भी दिखा देती हूँ।
कुछ हैंग हो रखा था और दीवार का पेंट दिखाती हूँ। ये जो है अन्नू भाई ने खुद से जो है किया हुआ है, पूरे घर में उन्होंने खुद किया है अकेले, बिना किसी की हेल्प के, ना अतुल भाई की हेल्प ली, ना किसी और की हेल्प ली, ना मौसा जी की हेल्प ली, खुद करा हुआ है पूरे घर में पेंट। ये पूरा डिज़ाइन विज़ाइन जो भी है दीवार पे वो खुद से करा हुआ है। चलो मैं लाइट चला के फिर दिखाती हूँ। ये है अन्नू भाई का रूम। अभी अभी जो है वो बाहर गए हैं, बाहर मतलब ब्रश करने के लिए दूसरे तरफ़ वाले बाथरूम में गए हैं। तो मैंने कहा चलो फटाफट से शूट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर भी आपको मैचिंग मिलेगी, एक थीम मिलेगी रूम मतलब वॉल से और बेडशीट से मैचिंग वैचिंग और पर्दे वगैरह सब कुछ मैचिंग मिलेंगे। ये देखो थीम बना रखी है उन्होंने, जो कि बहुत अच्छा लुक दे रही है। ये उनका क्या है, ड्रेसिंग टेबल है। भूल जाती हूँ यार, इतना बोल रही हूँ ना तो भूल जाती हूँ, बिना ब्रेक के बोल रही हूँ। और ये बेड है इनका, साइड में एक टेबल लगी हुई है और एक कूलर लगा हुआ है इस रूम का। और ये सामने जो है स्टडी टेबल है, सिस्टम भी लगा हुआ है और लैपटॉप भी रखा हुआ है। इसको खोल के दिखाना तो बेकार है, नीचे भी सीपीयू वगैरह है, सब कुछ कम यूज़ होता है ये सब, लेकिन क्योंकि लैपटॉप अब ज़्यादा यूज़ होता है। यहाँ पर एक बीन बैग रखा हुआ है, उस पर भाई का बैग रखा हुआ है, दिया यहाँ पर छुपी हुई है, अपने मामा के संग खेल रही है छोटे वाला के साथ। और यहाँ पर एक अटैच वॉशरूम है, दिखा देती हूँ, पूरा फुल नहीं दिखाऊँगी, बस एक झलक दिखा देती हूँ। तो ये अटैच वॉशरूम बना हुआ है, वॉश बेसिन भी अंदर ही है। बंद कर देते हैं इसको, चलो और आगे बढ़ते हैं। मुझे ना इसकी टाइल्स वगैरह बहुत अच्छी लग रही थी इस वाले वॉशरूम की। समंदर बना हुआ था, समंदर और सी वगैरह बना हुआ था। तो ये ना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। यहाँ पर भी कुछ एक्स्ट्रा सामान रखा हुआ है, यूज़ वही वाला होता है जो है। और अब मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरफ की गैलरी, दोनों तरफ गैलरी है, घर के आगे पीछे दोनों तरफ, तो वो मैं दिखा देती हूँ आपको। कैमरा मैंने हाथ में पकड़ा हुआ है और एक ही हाथ से जो है खोल रही हूँ दरवाज़ा वगैरह। और मुझे पता ही नहीं था मतलब कि मतलब इतना ज़्यादा टाइम लग जाएगा मुझे, वरना वीडियो को पोज कर देती फिर खोलती मैं, बट कोई बात नहीं, थोड़ा सा चल जाता है, चल जाता है। आप लोग तो बने हुए हैं ना मेरे साथ। ये देखो पीछे कुछ प्लांट्स लगे हुए हैं, कड़ी पत्ता है और भी डेकोरेशन के कुछ हैं, तुलसी माता भी है, मनी प्लांट भी है। तो ये देखो ये है छोटी सी गैलरी जहाँ पर कुछ सामान रखा हुआ है। पीछे की है ना ये गैलरी, तो सामान रख सकते हैं, आगे वाली में तो दिखता है, फिर पीछे भी छोटी सी गली बनी हुई है। ये देखो, चलो फिर से अंदर चलते हैं। घर आप लोगों को कैसा लगा मेरी मौसी जी का मुझे कमेंट करके बताइएगा। ये है पूरा घर का लुक, ये लास्ट था इस रूम, मतलब इस घर का रूम। काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि जड़ से है मकान, तो नहीं, ये फ्लोर है, फ्लोर मतलब फ्लोर बने हुए हैं। तो मेरी मौसी का फर्स्ट फ्लोर पे है।
और भी रूम वगैरह बने हुए हैं काफ़ी अच्छे अच्छे से मतलब फ्लोर बने हुए हैं और भी काफ़ी अच्छे अच्छे से। ये अन्नू भाई का रूम है, फिर उसके बाद आगे बढ़ो तो एक, क्या बोलूँ इसको, स्टोर रूम है, मंदिर रूम है, जो भी है, लाइट बंद कर देती हूँ इसकी। और ये किचन है बहुत ही प्यारी सी। तो देखो अभी ना मौसी जी नहीं है, मैं आपको फिर से एक बार अच्छे से दिखा देती हूँ। ये यहाँ पर साइड में सब्जियाँ वगैरह रखी हुई है, मॉड्यूलर किचन है पूरी। और नाश्ता बना के रखा है अन्नू भाई का, क्योंकि वो नहाने चले गए ब्रश करते ही, और उनको नहाते ही जो है खाने को चाहिए। डाइट डाइट पे है वो इस टाइम पर। ये देखो तो बहुत सुंदर सा किचन को डेकोरेट कर रखा है और बहुत ही मतलब सफा, सफ़ाई है मेरी मौसी के घर में ना, साफ़ सफ़ाई का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है। मेरी ज़बान कुछ फिसलने लगी है, क्योंकि इतना लंबा मैं बोलने, बोल चुकी हूँ तो अब मेरी ज़बान फिसलने लगी है थोड़ी सी, तो इग्नोर करना अगर कुछ ज़्यादा कुछ हो जाए तो। ये फ्रिज है, ये कूलर है, ये अलमारी है और वो मेन गेट है जो कि बंद हो चुका है। पहले फिशेस भी थी यहाँ पर बट अब नहीं है। और ये देखो हम निकल पड़े हैं मेरठ के आधे से ज़्यादा रास्ते को पार करते हुए अपने घर की तरफ। बहुत ही नज़दीक पहुँच चुकी हूँ मैं मम्मी के घर के। घर आपने देख ही लिया है। अभी फिर से आपको इतने दिन बाद अपना घर दिखाऊंगी, अपनी मम्मी से मिलवाऊंगी। मम्मी का रिएक्शन देखते हैं कैसा होता है। मम्मी रोती हैं, हंसती हैं हम लोगों को देखकर, या फिर हम लोगों की झंड कर देती हैं, कुछ नहीं करके देखते हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के साथ। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा, फैमिली का ध्यान रखिएगा और बच्चों को तो देखो ख़ास तौर पे ध्यान रखिएगा। मौसम बदल रहा है सडन और काफ़ी ज़्यादा चेंजेस जो है बच्चों की हेल्थ पे भी पड़ रहा है और बीमारी बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैल रही है। तो इस टाइम पे फिर से अपना ध्यान रखिए और बाहर बिल्कुल मत निकलिए बिना मास्क के। हम लोग जो है अच्छे टाइम पर घूम कर आ गए और अब तो देखो हर जगह फिर से वो कर्फ्यू लॉकडाउन लग गया है, तो हम लोग तो आ गए हैं वापस। Bye bye.